आधे से नमस्ट दोस्तों सॉगय जबक्रिंच जानने वाले हैं गलाउकॉमा या फिर ग्लुकोमा के बारे में तो प्रोनाशेशन परसनं टूपरसन वक्षि रहता है तो क्या होता है यह ग्लावकोमा जिसे हिंदी में काला मोतिया या फिर काला मोतिया बिन भी जो है वो कहा जाता है तो यह कंसेप्ट समझने से पहले एक ही जमलोग समझ लेते हैं कि जैसे जो गुबारा रहता है जिसके अंदर हम देखते हैं कि जो हेलियम गैस या फिर जो मु के पानी चाल जाता है तो पानी क्षे में पानी के अज रहता है तो यह च多ल प्रेशर और प्रेसर ऐसे ही जो हमारी आँख रहती है वो भी अगुबाले के जैसे हम दिखते हैं कि सरकल जो स्पिरिकल शेप रहता है जिसके अंदर फलूड्स रहते हैं यही फलूड की quantity अगर ज़्दा बढ़ जाती है या फिर उसकी लेवल जो है वह ज़्दा बढ़ जाती है, उसे कुछ भी कारण हो सकता है, उसके कई और कारण रहते हैं, जिसके बारे हम लोग समझेंगे, किसी भी कारण की वज़े से अगर वो बढ़ जाता है, तो उसका अगर फ्यूड बढ़ जाएगा, तो वो प्रेशर बढ़ जाएगा, वो प्रेशर अगर बढ नहीं किया जाता है एक समय के बाद तो यह पर्मनेंटली वीजन लॉस का कारण भी बन जाता है यही ग्लावकोमा का एक सिंपल डेफिनेशन है जो आपको सिंपल तरीके से मैं समझाने की आज पुरा कोशिश करता हूं तो ग्लावकोमा के पहले हम लोग यह समझ देते हैं कि यह जो बेसिक स्ट्रक्चर है आय का तो यह मैंने पहले जो आय का टोपिक बनाया तो उसे मैंने अलड़ी एक क्लियर कर चुका हूं तो जो टर्म्स में बोलूंगा उसमें डीटेल में नहीं जाओंगा आप वो वीडियो रेफर कर लीजेकर जो इससे पहले दो वीडियो के यह क्या करती है यहां जहां मिलती है वहां पे एक एंगल बन जाता है यहां से एक फ्लियूड रिलीज होता है यहां पे रहता है जो की इस एंगल होता है यह काम करता है करने का u करने काम यहां पर करती है तो यह जो एंगल है यहां पर यहां पर चाहिए और सीक्रीशन बराबर होना चाहिए और सीक्रीशन होने के बाद जो ड्रैनेज होता है इंगर करन से अगर डिस्टर्व हो तो प्रेशर बड़ जाता है ऑप्टिक नर्व जो है वो डेमेड हो जाती है वीजन लॉस हो जाती है तो यही ग्लावकोमा का सिंपल कंसेप्ट है ठीक है ऑप्टिक नर्व जाती है फ्रम फिल्ट बाई बिल्डब इन देर आए लेफ्ट अंटीटेट लीट सु पर्मनें लॉस अगर इसे जो है वो लॉस हो जाती है ठीक है यह एक एज इस्यू है मतलब आप देखेंगे कि 50-55 साल के बाद ही आपको देखने को मिलेगा कि इस तरीके की जो कंडिशन है वो लोगों को देखने को मिलती है तो यह एज रिलेटेड रहने कि बहुत ही कम है जो कि कम एज में या फिर न यहां से प्रहपर हो रहा है इसमें कोई प्रॉल्म नहीं है लेकिन जो यहां से जो जो सिक्रीशन हो रहा है यहां से जो सेल्स का वह प्रॉपर तरीके से हो रहा है लेकिन नहीं हो रहा है मतलब बाहर जो है वह फ्लूट नहीं जा रहा है जो फ्लूट का जो बैलेंस होना है इसकी वादे से डिस्टरब हो जाता है और जो आखों का प्रेशर जो है वह बढ़ जाता इसमें वाशन में प्रेशन ना जाती है वह थोड़ी मोटी हो जाती है जिसकी वज़े से हो जाता है यहां पर अपना काम पहले प्रॉपर कर रही थी पर दब जाएगी तो फ्लूट सीक्रेट नहीं कर पाएगी तो आखों में देते हैं कि हो जाता है और यह चीज़े यहां तो ग्रेजुली होती है यह तो धीरे-धीरे होंगी तो यह सुझन यागा कोई इंफेक्शन होगे तो तुरंट अगर करता है तो कंडिशन जो है वो कभी-कभी सब्सक्राइब भी हो जाती है ठीक है नॉर्मल टेंशन गलाव कोमा इसका रीजन अनुर्ण है ओप्टिक नव्ड़ डेमेज हो गई लेकिन जो प्रेशर है फ्यूट का वह नॉर्मन है तो ऐसा क्यूंकि आप्तिक नर्व में जो ब्लड़ सब्लाइब हो रहा है वह ब्लड़ सप्लाइब कारण से है इसका कारण यह हो सकता है वह वह कि नरस है जो गोंके भूल दलप सब्लाव को में ठीक है तो लॉम वह देखते हैं कि जो जाता है इसके वाज़े से आखों में प्रॉपर ब्लड शर्कुलेशन नहीं पहुच पाथा इसके वह नर्व डेमेज हो जाती है ग्लावपोमा चिल्डर्न चिल्डर्न में भी देखा जाता है इन बॉन या तो इन बॉन रहेगा या तो कुछ सालों के बाद हो डेवलप होगा डेवलप फ्यू यहां का उसके वाज़े से या तो कुछ किसी कारण से अगर कोई इंजूरी हुआ है कोई मेडिकल ट्रीटमेंट अगर होई है तो उस कारण की वज़े से क्या होता है यह जो ड्रेने सिस्टेम है वह ब्लॉक हो जाता है और वह जो जो कंडिशन है वह बच्चों में देखने को मिलती है ठीक है यह इसलिए इसे ग्लावकोमा चिल ठंक आ जाता है पिगमेंटर ग्लावकोमा मतलब क्या कि जो आईरीस है उसमें पिगमेंटेट सेल्स रहती है तो स्मॉल पिगमेंट ग्रेनियो फ्लैक्स ओफ फ्रॉम आईरी इसलिए पिगमेंटेट सेल्स रहती है तो क्या होता है कभी कभी और स्टेमिलेशन से वह जाती है उसके जो फ्लैक्स तुकडे रहते हैं वह तूटके वहाँ बिगना शुरू हो जाते हैं जिसकी वड़ी से प्रॉपर तरीक से मुव नहीं हो पाता है जो यह एक्वेस फ्ल यह हैं कभी कभी देखा गया है कि जादा जादा करें करने के वजह सब्सक्सक्रांगे होगा थ्यारमत रखिये एक स्टडी में यह देखा गया है इसलिए इसे इसा बताया गया है ठीक है अब रिस्ट्रेक्टर क्या-क्या है पहले वो समझ लेते हैं ग्लावकोमा अफेट्स आया विजब बिफोर नोटिस अपने सिंटम्स पता होने के पहले ही आपको ग्लावकोमा अटेक जो है वो कर लेता इसलिए कुछ फेक्टर से अगर आप उ प्रेशर कहा जाता है वह बढ़ जाना एक प्रकार कर रिस्ट्रेक्टर है जिसकी वज़े से किसी भी ततारण के अगर प्रेशर वह आखों में से तनाव महसूस होता है तो तुरन जो है वह आई स्पेशलिस से बात करके उसे नॉर्मलाइज करना ज़रूरी है एज ओवर 55- कि आसपास है तो रिक्स फैक्टर है कि आपको ग्लॉकॉमा होने के चांसे रह सकते हैं ब्लैक और एशियन हेरिटेश कि अगर किसी का काला है या फिक जो एशियंस साइट के जो लोग है उस तर उन लोगों में जादा देखने को मिलता है फैमिली इस्ट्री में मता पिक्ता दाधा जी को किसी को भाई बेहन को अगर हिस्ट्री रही है ग्लॉकॉमा की पहले तो उनमें यह होने का चांसे ज्यादा रहता है जेनेटिकल ट्रांसफर होता है अगर आपको डियाबिटीज माइग्रेन हैं हाई ब्लड प्रेशर है सिकल से रैनीमिया है तो ऐसी कंडिशन अगर आपको है तो आपको अपना आए चेकप जो है वो रेगुलर करना चाहिए क्योंकि एक रिस्ट फैक्टर हो जाता है ग्लॉकॉमा के लिए तिन कॉर्णिया फ्रम सेंटर जो कॉर्णिया है यह यह अगर बीच के एरिया से अगर यह पतली है तो इसकी वज़े से भी ज साइटनेस देखे जादा किसी को दूर करना देखना या जादा किसी को पास का ना दिखना यह भी एक तक्रीफ है या फिर एक रिस फैक्टर है जिसकी वादे से आपको ग्लॉकोमा होने के चांसे रहते हैं आए इंजूरी सर्टन्स को सर्जरी आपने कुछ करवाई है अगर जादा अगर आपके समय में आई ड्रॉप में आप लंबे समय से अगर ले रहे तो आपको यह रहेगा तो सबसे पहला यहां पर ओपन एंगल ग्लॉकोमा ओपन एंगल ग्लॉकोमा के कॉसे क्या है वो देख लेते हैं इसमें कोई पर नहीं रहता है अर्ली स्टेश पर ग्रेजुवली जो कुछ पैचेस हैं वहां पर बनना शुरू हो जाते हैं बाद में जो है एक डिफिकल्टी हो जाती विज्जर में मतलब धीरे धीरे आपको इसका जो ग्रेजुवली जो होता है शुरू आतमे इसके सिम्टम देखते अगर नहीं करता हैं तो फिर इंकलोज उसकते ग्लाइख को में इसमें क्या होता है मतलब क्या हो रह dar अगर मैं देख रहा हूं आपको उसके सामने आपको अगर इस तरी के सा एक सरकल अगर दिखाई दे रहा है और उसकी रोशनी का प्रभाव महावारत का सीरियल देखे तो पीशे से चमक आती तो वह लाइट और उसके बाजुना आपको एक एक सरकल चमक की अगर दिखती है तो कलर हो या फिर ट्रांस जो है जो है जो है जूं करके जिसे हम देखते हैं तो विस्तर के आगर आपको अगर क्यों क्यों कि यह बलजी आईरीज हो जाता है जिसकी वाज़े से फ्लूट का सीक्रेशन सही तरीक से नहीं होता है तो आखों में ड्राइन की वाज़े जो कारान जो है जो है तीसरा जो टॉपिक है यह जो नॉर्मल टेंशन गलोकोमा इसके जो सिम्टम से हैं जो सें पॉइंट करेंगे जैसे मतलब इसके जो से धीरे धीरे देखने मिलते है जाफिकिया शुरूलम供 बाहां में विजन काफी जादा वह ब्लिंकिंग करेंगे आग ज्यादा फड़ फड़ाएंगे टीक है टीर्स मिदाउट क्राइंग आसू आज बैठा है कुछ खेल रहा है तो भी उसके आसू भैते जा रहे हैं ना वह रो रहा है ना पुश्य तो भी उसके आसू या फिर पानी जिसे हम कहते है बैता जा रहा है ब्लूर्ड वीजन दूंदली वीजन नियर साइटनेश गेट वर्ज एंड़ है नजदिक की नजर उनकी जो है वो खराब होती जाएगी और जादा रहेगा काफी जादा वह रोते रहेंगे और उनको रहेगा तो इस तरीके के अगर उन्हें शिम्टम्स ह सकता है आपका जैसे करते जाएंगे जैसे मैं आपको पहले बताया था कि पिग्मेंट वगर जो यह रहते हैं ज्यादा जोगिंग और इसके बाद अगर उन्हें ज्यादा ब्लूर्ड विजन लग रहा है धुंदला दिख रहा है लाइट के बाजू में हैलो वगर जो है वह एक टर्म दी गई है वह अगर आपको जादा दिखाई दे रहा है तो इसकी वद्धे से क्या होगा कि आपको यह पिग्मेंटेट ग्लॉकोमा के कैटेगरी में जो आप गिने जाएंगे और ऐसा अगर चलता रहा तो आपकी साइ में प्रिवेंशन क्या कर सकते हैं फिर इसको जान कैसे सकते हैं सबसे महीनपने क्यों कहते है कि पांच छे महिने में या यह करना चाहिए तो हर महीने में अगर आपको कोई इस रिफरेंश फिर तीन महीने में चेह में उसे रेगुलर एक विजट देते रही अगर आपका सब कुछ नॉर्मल चल रहा है तो तो 6-6 महीने का भी अगर आप बना लेते हैं हर 6 महीने में एक रेगुलर सिफ आखो का चेक अप करवा जाएंगे तो क्यों क्या होता है कि जो पांच सेंसे हैं उसमें सबसे इंपोर्टन यह है है हमारे आखें क्योंकि आखों सब चीजे जो हैं वो देख पा रहे हैं और दु अगर किसी को है तो फिर आप जैसे बढ़ती जाती है चेक अप का समय उसे जो है वो उसे बढ़ाते जाहिए कुछ काम कर रहे हैं बाहर जा रहे हैं दूल मिट्टी है तो हमेशा स्पेक्स पहनना महलमेंट को पुरा प्रॉपर कवर करके रखना और जितना हो सके प्रोटेक जितने प्रोटेक्शन चीजे रहती है वो सब आपको कैरी करनी है और ताकि आपके जो आखे हैं वो डेमिज नहों सके टेक टेक दप्रिस्क्राइब ड्रॉप किसी के कहने से कही लोग कहते हैं कि यार मैंने वह आईड्रॉप लिया था तो मेरे आपकों में फुरा सा रिली जाए प्रिटीज है मुझे कुछ कोई और तकलीफ है तो मैं कंसल्ट करूं गूंगा न डॉक्टर से तो यही थॉट होना चाहिए कि डॉक्टर से ट्रीट्मेंट लेना है कंसल्ट करना है अपनी कंडिशन बतानी है वहर चीज देखेंगे उसके बाद ही हमें ट्रीट्में टोबिक अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेर जरूर की लिएगा अगर आपको कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं मुझे चनल पर सपोर्ट करने के लिए प्लीज सब्सक्राइब की थी थैंक्यू